Respected parents and dear students, good morning to all of you. Hello students, how are you? I hope you will be fine at home and doing your work properly. Students, do your work daily and don't leave it pending. Students, आज हम अपनी Moments book से chapter 2 पढ़ेंगे, The Adventure of Toto by Ruskin Ward. Students, ये एक monkey की कहानी है, इस monkey का नाम Toto है. Toto की जो दाथ हैं, वो बहुती, पली हैं, पली मिस, चमकेले मोती के समान चमकदार हैं. Eyes, स्पार्कल्ड करती हैं, वो चमकेली हैं, और जो इसकी पेल है, ये इसका एक helping hand है. जो ये काम, कोई भी काम हाथ से नहीं कर पाता है, वो ये पूच से बहुत अच्छी तरह से कर लेता है. अब दादाजी क्या करते हैं, इसको एक टोणर ड्राइवर से खरीद लाते हैं, फाइब रूपीज में स्टुडेंस, अब जब दादाजी गर में लाते हैं, तो वो दादी जी से इस बात की चोरी लगते हैं, कि वो कोई, तो monkey भी खरीद कर कर लाएं हैं, क्योंकि उनके ग जादा शबारती है, मिस्चिवियस है कि दिवारां की जो प्लास्टर होता है, वो तोड़ देता है, बॉल पेपर सब गेर, उन सब को फार देता है, कुछ देकोरेटिं की चीज़े थी, खुटी भी उपार देता है, वो सब तोड़ फोड़ कर देता है, थोड़ी देर और इसको नहीं देखा जाता, तो ये क्या करते हैं, राइटर का एक ब्लेजर वहां पर टंगा था, उस ब्लेजर की रसी बना करके, उसके द्वारा बाहर निकल गया होता है, तो दादा जी पड़े हसते हैं, राइटर को समझ नहीं आता कि इसने इतना नुक्साम किया, और उसके बाद भी दादा जी हस रही है, नेक्स देख गया होता है स्टुडेंस कि जो ये मंकी है, इसको दूसरे रूम में शिप्ट किया जाता है, दूसरे जानवरों के साथ, परन्तो उनको भी क्या ये सोने नहीं देता है, तो दादा जी जब अग्रे दिन वहां जा रहे थ सहारनपूर, तो इसको भी अपने साथ ले जाते हैं कि कहीं दूसरे जानवरों को परिशान करेगा, इसके बाद दादी जी को भी पता लग जाएगी कि ये शामिल हो गया जो में, तो इसलिए इसको वो अपने साथ ले जाते हैं, वो पैंशन लेने के लिए जा रहे थे, प बंद किया होने बोरे में कि इसका एक हार भी बहा नहीं निकल सकता था तो ले गए तो इसको प्लेट्पॉम पर लग दिया गया प्लेट्पॉम पर दादाजी जब टिकेट लेने गए तो सब लोगों की भीड लगे क्योंकि ये उच्छम पूद मचा रहा था महां पर आप कि किसी चीज के अंदर कोई चीज जो चलब कुद मचाए तो वहां एक्जिशन जासी लग रहा है अब दादाजी इसने किसी तर ऐसे क्या-क्या अपना मुझ बहार लिया और जब टिकेट कर लेक्टर ने टिकेट दादाजी से मांगा तो भी इसका भी चार्ज किया खुले कि इस कुट्य का भी चार्ज को ठीरी रुपीज दादा जी ने अपना कछवा एक जें में से निखाल करके कहआ कि क्या इसका भी चार्ज रोगन टिकेटесть कर लेक्टर से कि नहीं-दाव ये तो कछवुला है ये कुट्धा दोडिना है पुछ टिकेट लेक्टर था मुछ इसक इक बाल्टी में गरम पाले दिया जाता घूर स प्रशा soccer प्रश्जर लाख ऌा धा करव जो तो इसने क्या होता है जब ये किचन के आगे से गुजर रहा होता है, तो इसने क्या देखा कि केटली रखी हुए इस पार, अब इसने सुचा बढ़ा आनन्द आ गया, अब केटली के अंदर गुज जाता है, और केटली के अंदर गुज जाता है, तो उसमें क्या होता है, कि पानी गरम बने लगता इतनी गिर्षां करते हैं जो स्कत्राइए बाहर पुर रूपेजर को 경ण में ड़ून करते हैं। उसी टॉंगा ड्राइवर को जिस्से की वो मौद को लाए थे। तो यहाँ पे स्टोरी फिनिश हो जाते हैं। Now, let us begin the chapter with the book. Let us begin the adventure of Toto by Ruskinborn. Grandfather bought Toto from a Tunga driver for the sum of 5 rupees. Grandfather Toto को एक Tunga driver से 5 रुपई में खरेद करके लाए थे। The Tunga driver used to keep the little red monkey tied to a feeding trove. A Tunga driver क्या करता था monkey को एक नांग जिसमें चारा डाला जाता है उसको आप क्या करते हैं। उसमें बांद करके उससे बांद करके रखते थे। A large container of feeding animals. एक ऐसा container जिसमें हम जानवरों के लिए चारा डालते हैं। And the monkey looked so out of place that grandfather decided that he would add the little fellow to his private Jew. A grandfather जो monkey था वो हमेशा उसके रख्सी बगरा तोर करके भग जाता था तो grandfather ने रिसाइड किया कि चलो हम इसको अपनी Jew के शोभा बढ़ाते हैं। Toto was a pretty monkey. Toto बहुती अच्छा सुन्दर monkey था. His bright eyes sparkled by the mischief beneath deep-set eyebrows. अब इसकी जो eyebrows थी, गहरी eyebrows थी, उसके नीचे उसके आखे बहुत चमचमाती थी. And his teeth और उसके दात, which were a pretty pearly white, बिल्कुल white थे जैसे की मूती होते हैं, were very often displayed in a smile that frightened the life out of elderly Anglo-Indian. Anglo-Indian वो होते हैं, जो person related to both Britain and India. India और Britain से दोनों से related होते हैं, तो उन ओरतों को भी यह जो monkey के दात थे, वो डरा देते थे. Ladies, but his hands looked dried up as though they had been pickled. और इसके जो हाथ थे, वो ऐसे सुखे हुए थे, उनकी skin ऐसे सुखी हुई थी, जैसे की उसको बहुत दिनों तक धूप में रखा गया हो. And in the sun for many years, कई सालों से दूप में रखा गया हो. Yet his fingers were quick and wicked. परन्तु फिर भी उसकी जो उंगलिया थी, वो बहुत ही quick थी, एकदम active थी और wicked means वो नाटी बहुत थी, चंचल थी. And his tail और उसकी पूँच while adding to his good looks, जो उसकी सुंदरता को ओर बढ़ा देती, उसमें चाचान लगा देती थी. Grandfather believed a tail would add to anyone's good looks. Grandfather का विश्वास था कि किस जो पूँच होती है, वो किसी भी जानवर की सुंदरता को ओर बढ़ा देती है. Also served as a third hand, और वो दूस-तिसरी हाथ का भ a branch. वो जो मंकी था, वो इसको अपनी पूँच को एक branch पर लटकने के लिए use करता था. And it was capable of scooping up any delicacy that might be out to each of his hands. अब किसी चीज को वो खाने के लिए उठाने जाता था, तो वो उसके हाथ वहां तक नहीं पहुँच पाते थे. तो scooping lifting up, उसे पूँच से वो लटक जाता थ और उसल करके महां पे पहुच जाता था. Grandfather brought home some new bird or animal. Grandfather किसी भी नए जानवर को, animals को घर में लाते रहते थे. So it was decided that Toto's presence should be kept a secret from her until she was in a particularly good mood. तो इसलिए Grandfather ने decide किया कि इस Toto की presence को, जब तक कि दादी मां का mood सही नहीं होता, तब तक के लिए secret रखा जाएगा. And I put him away in a little closet, opening into my bedroom wall. और मैंने क्या किया, इसको अपने room में रख दिया, मंकी को, और वहां पे जो wall थी, दिवार थी, where he was tied securely, or so he thought, to a pad fastened into the wall. पैगोती खोटी, तो उसमें उन्होंने क्या क्या, दिवार में खोटी गाड़ी और उसमें उस मंकी को बांग दिया गया. Release A few hours later, when grandfather and I came back to release Toto. तो थोड़े गंटों के बाद, कुछ गंटों के बाद, जब हम मैं और दादा जी, मैं who is writer, मैं और दादा जी वहां पर आए, तो हमने देखा कि चलो मंकी को वहां से अटा लेते, we found then the walls, तो हमने देखा कि दिवारे, which had been covered with some ornaments, जो वो थी decorative तरीके से सजाई गई थी, paper chosen by grandfather now stood out as naked brick and plaster, तो वो उनको बिल्कुल लंगा कर दिया गया था, मिस उसका plaster उसकी इंट तक तोड़ दी गई थी, the peg in the wall had been wrenched, और जो खुटी थी, उसको भी wrenched मिस तोड़ दिया गया था, from its socket, socket में चांपे उस खुटी को लगाया गया था, वहां से हटा दिया गया था, and my school blazer, और जो मेरा school blazer आप देख रहे हैं, which had been hanging there, जो वहां पे लटका हुआ रहता था, was in threads, I wondered what grandfather, mother would say, मुझे बढ़ा आश्च दिया था, मैं बढ़ा दर रहा था कि पतानी दादी माँ क्या कहेंगी, But grandfather did not worry, but grandfather को बिल्कुल भी चिंता नहीं हुए, वरी में चिंता करना, he seemed pleased with Toto's performance, वो Toto की performance से खुश हो रहे थे, He is clever, said grandfather, grandfather ने कहा, वो बहुत चालाख है, given time, यदि उसको और समय दिया गया होता, I am sure he could have tied the torn pieces of your blazer into a rope, and made his escape from the window, तो मुझे प्योड़ा विश्वास है कि वो, he could have tied up torn pieces, कि जो torn pieces में फटेवे टुकुले थे, किसके, बलेशर के, उनको बांध लेता, tied up बांध लेता, और बांध करके एक लस्सी बना लेता, and made his escape from the window, और window से कूट करके बहार निकल जाता, His presence in the house is still a secret, घर में उसकी presence अभी भी secret रखी गई, दादिमा से गुप्त रखी गई, अब क्या किया गया, टोटो को ट्रांसफर कर दिया गया, एक बड़े रूम में, जो servant का रूम था, और वहाँ पर और दूसरे जानवर भी कई पैट जानवर रखे हुए थे, जो बड़े ही प्यार से, टोटाइस, अब क्या क्या जानवर थे वहाँ पे, टोटाइस था, पेर ओफ रैविट्स था, थे, एक टेम स्क्वाइरल भी उन्होंने रख रखी थी, और एक मेरी पाल तू बकरी भी थी, पर मंकी ने किसी भी जानवर को रात में सोने की पर्मिशन नहीं दी, इसलिए जो दादा जी कल जाने वाले थे, देरा दून अपनी पेंशन कलक्ट करने के लिए, उन्होंने ये डिसाइड किया कि वो इस मंकी को अपने साथ ही ले जाएंगे, उन्होंने मुझे बात ने बताया कि उनके साथ क्या हुआ था, अब टोटो के लिए एक बड़ा सा काली रंग का कैनवास किट बैग बनाया गया, जिसमें this with some straw at the bottom और उसके बोटम में तली में कुछ straw में भूसा रख दिया गया, बिकेम इस न्यू अबोर्ड, अबोर्ड में हूम रहने का इस्थान, जिससे उस मंकी का नया घर बना दिया गया, वेन दा बैग वास क्लोजड जब बैग को बंद कर दिया गया, तो निकलने का कोई रास्ता वहाँ पे नहीं था, टोटो कुद नूट गैट इस हैंड्स त्रू दा ओपनिंग, एंड डाक कैनवाज वास तू स्ट्रों फोर हिम तू बाइट इस वे थू, अब टोटो को उसके हाथ भी वहाँ उसमें से निकलने के लिए कोई थान नहीं छोड़ा गया, और कैनवाज इतना स्ट्रोंग था कि वो उसके दातों के द्वारा कट भी नहीं सकता था, इस अफर्स तू गट आउट आउड वहाँ उस आउड तू रहल गया, अप्यावाँ, इस अफर्स तू आउड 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 वहाँ उसमें से लिए रहल में से जब बंकी उस बैक के अंदर अदर कुछ अड़। पूद रहा था जंप लगा रहा था तो वो जो बैग था वो कभी उपर होता कभी नीचे होता और occasionally jump into the air कभी-कभी हवा में उचल जाता था an exhibition that attracted a curious crowd अब एक exhibition जैसी जहांकी जैसी लग गई जो मंकी को देखने के लिए वह सारे curious crowd एक ऐसी भीड इखटी होगी जो जानना चाहती थी कि बैग के अंदर क्या है ओफोन लुकर सुन्दा देहरा दोन रेलवे station पर टोटो रिमेंड इन दे बैग एस फार एस सहारनपूर बट वाइल ग्रेंडफादर वास प्रोडूजिंग इस टिकेट एक द रेलवे ट्रंस टाइब अब टोटो को तब तक बैग में रखा गया जब तक कि सहारनपूर नहीं आ गया बट दादा जी को अभी टिकेट भी लेने जाना था तो टोटो सड़नली पोग्ड हीज हैड आउट उप द बैग तोटो ने अचानक अपने उस बैग से अपना सीर बहार निकाला एड गेब तकिट कलेक्टर आव वाइच ग्रिन और टकिट कलेक्टर ने एक बड़ी सी मुस्कान और बटी इसके तरफ देख करके मुस्कुराया मंकी अब विचारा जो टिकेट कलेक्टर था वो डर करके थोड़ा पीछे हट गया बट बिद ग्रेट प्रजेंस उप माइन प्रंतु फिर जल्दिस चाला की से मच्च टु ग्रेंट फादर्स अन्वाइन्स अब ग्रेंट फादर को भी इस बात पर गुसा आया कि उन्होंने क्या क्या he said sir you have a dog with you टिकेट कलेक्टर ने कहा कि sir आपके पास एक dog है you will have to pay for it accordingly आपको इसका भी किराया देना पड़ेगा in when did grandfather take toto out of the bag बिना मतलम में ही grandfather ने toto को bag से बाहर निकाला and in when did he try to prove that a monkey did not qualify as a dog और उन्होंने ये भी कोशिश की कि इसको बता दू कि ये dog नहीं है एक monkey है और even as a quadrapt और एक animal है जिसके चार पैर होते हैं toto was classified a dog by the ticket collector पर toto को पूरी तरह से ticket collector के द्वारा एक dog माल लिया गया and three rupees was the sum handed over as his fare और fare के रूप में मिंस के किराए के रूप में जो ticket का price था उसके रूप में तीन रुपए ticket collector को देने पड़े then grandfather just to get out his own back to take revenge अब to get back to own back means to take revenge बदला लेने के लिए grandfather ने क्या किया just to get out his back took from his pocket अब हमारा writer कह रहे हैं कि जो हमारा पालतू जानवर था toto is उसको बाहर निकालते हुए दादा जी ने कहा कि what must I pay for this since you charge for all animals जब आप सभी जानवरों का किराया लेते हैं तो बताइए आप इसका कितना लेंगे when toto was finally accepted by grandmother अब toto को पूरी तरह से दादी मा के द्वारा अपना लिया गया कि ठीक है ये भी हमारे जू में रह लेगा तो he was given a comfortable home in the stable अब उनको एक अच्छे से stable में रख दिया गया stable means जहां पे जानवर रखी जाते हैं जैसे डंकी और horse where he had for a companion the family donkey और जहां पे वो बहुत दिनों तक रहा companion the family donkey उनका एक family donkey था जिसका नाम नाना था उसके साथ रहा monkey ओन टोटो उस फस्ट नाइट इन दा स्टेबल अब टोटो की ये फस्ट रात थी उस स्टेबल में उस स्टेबल में grandfather paid him a visit to see if he was comfortable तो grandfather उसको देखने के लिए गए कि क्या वो comfortable है या नहीं है to his surprise अब दादा जी को बड़ा अचंबा हुआ ये देख करके कि he found नाना without apparent cause बिना किसी कारण के ही उन्होंने देखा कि नाना जो था pulling at her halter अपनी रसी को खीचे हुए था and trying to keep her head as far as possible प्रोमे बंडलो फे बंडलो फे मिस भूसा भूसे का जो बंडल था उससे अपने आपको दूर रखे हुए था मैंस उसको उसको का नहीं रहा था मो ग्रेंड़ फादर गेव नाना slap across her haunches अब ग्रेंड़ फादर ने क्या किया एक ठपड मारा कान के पीछे दवा के किसके नाना के नाना हुए इस डंकी and he jerk she jerked back और वो थोड़ी से पीछे की सगया गया मिस यह डंकी है जो लेडी है ड्रागिंग टोटो सोरी फीमेल है ड्रागिंग टोटो with her अब उसने टोटो जब उखिसका तो टोटो को भी अपने साथ खिसकाया he had fastened on to her long ears with his sharp little teeth अब मंकी ने क्या किये हुए था बड़ी कस करके fastened कस करके नाना के long ears को पकड़ हुए था किसे अपने डातों से टोटो एंड नाना never became friends टोटो नाना कभी भी friends नहीं बन सकते अग्रेट ट्रीट फोर टोटो during cold winter evening was the large bowl of warm water given him by grandmother for his bath अब क्या होता था कि जब ठंडी का मुसम आता था तो मंकी को टोटो को शाम के समय एक बड़ा सा जो बाउल था वो गरम पानी करके दिया जाता था उसके नाने के लिए he would cunningly test the temperature with his hand अब बड़ा चला cunning चला बड़ी ही चला के से test करता था temperature को अपनी finger डाल करके then gradually step into the bath फिर धीरे धीरे अपना पैर रखता था पानी में first one foot पहले पहला पैर रखता था and then the other और फिर दूसरा रखता था as he had seen me doing क्योंकि उसने ऐसा मुझे मुझे मिस राइटर को करते हुए देखा था until he was into the water up to his neck और उसके बाद वो जब तक कि उस पानी में गले तक नहीं चला जाता था तब तक उसको डल लग रहता था once comfortable एक बार उसको लग गया कि हाँ अब आराम है इसमें he would take the soap in his hands or feet अब वो क्या करता था साबून अपने हातों और पैरों से मलता था and rub himself all over और अपने पूरे शरीर पर मलता था he would get out and run as quickly as he could to the kitchen fire in order to dry himself और जब उन्हा लेता था तो बहुत ही जल्दी से kitchen में अपने आप को सुखाने के लिए चला जाता था if anyone laughed at him यदि वो किसी यदि उसके उपर कोई हसता था ऐसा करते हुए during this performance ऐसा करते हुए देख कर यदि कोई उसके उपर हसता था टोटो's feelings would be hurt तो टोटो की feeling को बड़ा hurt होता था and he would refuse to go on with this bath और अगले दिन वो अबनाना के लिए जाने को मना कर देता था एक दिन तो टोटो अपने आपको जलाने में सफल हो ही जाता अब देखो क्या किया उसने अब एक बड़ी सी केतली किचन में लग दी गई किचन में गयास पर रखे गई किसले फायर के उपर रखे गई तो बड़ी उसमें पानी रख दिया गया और चाय बनाने की लग दी गई and टोटो फाइंडिंग इंशल्फ विद नथिंग बैठर और टोटो को थंड लग रही थी and decided to remove the lid उसने क्या किया केतली का धकन हटा दिया finding the water just warm enough for a bath उसने सोचा कि नाने के लिए पानी बहुत अच्छा है उसे बड़ा आनंद आएगा he got in बोस में गुस गया which his head sticking out from the open केतली और केतली के उपर अपने head को रखा यानि कि head को उसने केतली के अंदर डुबाया नहीं sticking out from the open kitchen, open केतली और अपने सीर को उसने केतली के उपर ही रखा this was just fine for a while थोड़ी देर तक तो उसको अच्छा लगा students आप भी अगर गरम पानी में हाथ देंगे जो gas पर या चुले पर रखा हो तो थोड़ी देर तो अच्छा लगेगा मगर जब वो उबनना शुरू जाएगा तब हम भी जलने लगेगे या आप करेंगे तो आप भी जलने लगेंगे तो until the water begin to boil परंतो जब पानी उबनने लगा तोटो दैन raised himself a little तोटो ने अपने आपको थोड़ा बहार निकाला but finding it cold outside परंतो जब चेक किया तो बहार बहुत ठंथी sat down again फिर से केटली में बैठ गया he continued hoping up and down for some sorry he continued hoping up and down for some time कुछ समय तक तो वो उपर नीचे होता रहा मिस उसको केटली में गरम लगता तो वो उपर हो जाता और बहार ठंड लगती तो वो नीचे बैठ जाता था and until grandmother arrived जब तक कि दादी मान नहीं आ गई and hold him और उसको बहार निकाल लिया half boiled आधा उबला हुआ out of the केटली केटली के बहार निकाल लिया में चला नहीं था वो if there is a part of the brain especially developed to mischief that part was largely developed into two यदि जानवरों में कोई पार्ट होता है ऐसा brain में कोई especially part होता है जो जिसमें शरारत वाला पार्ट होता है तो वो monkey में पूरी तरह से developed था बहुत ज़्यादा developed था वो पार्ट जो वो शरारत वाला था he was always tearing things to pieces वो हमेशा थी जो को फार देता था pieces में divided कर देता था whenever one of my aunts came near him जब कभी भी मेरे चाची उसके पास आने की कोशिश करती थी तो he made every effort to get hold of a dress and tear a hole in it तो वो हर प्रयास करता था कि दादी माग की कपड़े चाची के कपड़े फार दे और उसमें hole कर देता था one day at lunch time अब एक दिन क्या हुआ lunch time था a large dish of plough stood in the center of the dining table अब dining table पर एक बड़ी सी plough dish रख दी गई we entered the room to find toto stuffing himself with rice अब जैसे ही हम room में enter हुए तो हमने देखा कि stuffing में सोता है ठूसना मूं में भरना तो टो टो क्या कर रहा था फुलाब को अपने मूं में भर रहा था my grandmother screamed मेरी दादी मा screamed में चिलाई and toto threw a plate at her तो टो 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 ने क्या किया एक plate उठा करके उनके उपर फेक दी one of my aunts rushed forward जैसे ही मेरी एक चाची दोड करके आई and deceived a glass of water in the face मंती ने क्या किया टोटो ने एक glass उठाया पानी का भरा हुआ और दादी उच्वरी चाची के उपर फेक के मारा when grandfather arrived जब grandfather आये टोटो picked up the dish of pulau तो टोटो ने क्या किया dish जो plate थी pulau की उसको उठाया and made his exit through a window और विंडो से बाहर चला गया पुलाप की dish को लेकर के he found him in the branches of the jackfruit tree अब वहाँ पे वो एक उनके घर में एक jackfruit tree था कटल का पेड़ उसके शाखाओं पर बैठ गया the dish dish is still in his arms अभी भी जो dish थी वो उसके हाथ में थी he remained there all afternoon वो वहाँ पूरी दोपहर रहा eating slowly through the rice और चावलों को धीरे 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 खाता रहा determine on finishing every grain उस उन्हें पका इरादा कर लिया था कि हर दाने को वो finish कर देगा and then और तब in order to spite grandfather who had screamed at him अब दादा जी ने ये इच्छा से कि वो उसको कोई नुकसान न पहुचा दे उसके उपर चिलाए चीखे, he threw the disc down from the tree and chattered, उसने क्या क्या disc की जो पुलाव की जो disc थी, वो plate वो नीचे फेग दी और बड़े खुशी से चैचैचैचै करने लगा obviously toto was not the short of pet उचित रूप से हम यही कह सकते हैं कि toto एक इस प्रकार का जानवर नहीं था, कि we could keep for long, जिसको घर में बहुत दिनों तक रखा जा सकता था, even grandfather realized that यहां तक कि grandfather भी इस बाप को समझ चुके थे, we were not well-to-do, हम इतने well-to-do means, ameer rich, हम इतने rich भी नहीं थे and could not afford the frequent loss of dishes, clothes, curtains and wallpapers और कि हम रोज-रोज clothes को, dishes को, curtains को नया लाते रहते, so grandfather found the tonga driver इसले grandfather ने tonga driver को ढूंडा and sold toto back to him, और toto को बापिस उसको बेच दिया, for only three rupees, केवल three rupees में, students this was the story of toto, you read and enjoyed very well, I hope so stay home, stay safe now